जय हिंद, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Ashutosh Pandey all rounder classes में। इसके पहले के वीडियो में हमने ऋग्वेद के बारे में पढ़ा था, आज हम लोग पढ़ेंगे Samaveda के बारे में। चलिए तो Samaveda की बात करें तो साम का शाब्दिक अर्थ होता है गान, जिसके मंत्रों को यज्ञ के समय गाया जाता था। और Samaveda की बात की जाए तो इसके पाठकर्ता को उदात्री या उद्गाता कहा जाता है। Samaveda के पाठकर्ता को उदात्री या उद्गाता कहा जाता है। इसके जो मंत्र हैं वो यज्ञ के समय गाए जाते हैं। अगर Samaveda की बात की जाए तो इसमें 1875 मंत्र हैं, लेकिन इसके मेन मंत्र, मुख्य जो मंत्र हैं वो 99 हैं, बाकी के मंत्रों को ऋग्वेद से लिया गया है। तो बता दें आपको कि Samaveda को, इसके पाठकर्ता को उदात्री या उद्गाता कहा जाता है। इसे भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। इसे Samaveda को ही भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। इसी में संगीत के सात स्वर सा रे ग म प ध नी, ये सारे सात स्वर इसी में से हैं जो यज्ञ के समय गाए जाते हैं। Samaveda का, जैसे हमने ऋग्वेद का उपवेद बताया था, इसी तरह इसमें Samaveda का उपवेद है गंधर्व वेद। Samaveda का उपवेद है गंधर्व वेद, और गंधर्व वेद के ज्ञानी को नारद कहा जाता है। गंधर्व वेद के ज्ञानी को नारद कहा जाता है। Samaveda का उपवेद है गंधर्व वेद, और गंधर्व वेद के ज्ञानी को नारद कहा जाता है। इतना वीडियो काफी होगा, मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद।